हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे पहले ओडीआई मुकाबले की जो कि खेला जाएगा इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में। इस वीडियो में मैं आपको प्लेयर बैटल्स बताऊंगा, अपनी Dream11 team बताऊंगा, साथ ही साथ प्लेयर्स के परफॉर्मेंस और वेन्यू स्टैट्स देखेंगे। सो गाइस, वीडियो को अंत तक देखिएगा, ये वीडियो आपके बहुत काम का हो सकता है। बस आपको इसको पूरा वॉच करना है। आपको हर एक सिचुएशन जो होगी इस मैच में उसके बारे में आपको बताऊंगा, कौन से बॉलर्स लेने हैं, कौन से बैट्समैन लेने हैं, हर एक चीज़ आपको क्लियर हो जाने वाली है। बस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। सो गाइस, सबसे पहले हम बात करेंगे वेन्यू की। वेन्यू है बोलैंड पार्क पार्ल। पार्ल में ये मैच खेला जाएगा साउथ अफ्रीका में, जहाँ पे अगर हम बात करें परफॉर्मेंस की, क्या परफॉर्मेंस होती है, तो देखिए आखिरी कुछ मैच जो यहाँ पे खेले गए। लास्ट मैच यहाँ पे खेला गया था 2020 में, उसके पहले 18, 17 और 13 में मैच खेला गया था। Most recent match South Africa Australia का 2020 में यहाँ पे हुआ था, जहाँ पे स्कोरिंग 291 हुई थी साउथ अफ्रीका की और जिसको ऑस्ट्रेलिया चेज़ नहीं कर पाई थी। ये कुछ स्टैट्स हैं। इसके अलावा बात करें अगर batting first batting second team की, तो बैटिंग फर्स्ट ने 60% मैचेस को जीता है, बैटिंग सेकंड ने 40% मैचेस को जीता है। जो भी टीम टॉस को विन करेगी वो बैटिंग फर्स्ट करना प्रेफर करेगी। यहाँ पे अगर हम बात करें किस टाइप के बॉलर्स को मदद होती है, तो तेज़ गेंदबाज, मध्यम गति के गेंदबाज और लेग ब्रेक बॉलर सबसे ज़्यादा विकेटें यहाँ पे लेके जाते हैं। तो इन टाइप के बॉलर्स पे आप थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखिएगा। चाइनामैन और ऑफ ब्रेक बॉलर्स को उतनी मदद नहीं होती है। इसके बाद हम बात करते हैं कौन से बैट्समैन और कौन से बॉलर्स ने यहाँ पे परफॉर्मेंस दिया है। तो ये वो कुछ बैट्समैन हैं जिन्होंने पहले यहाँ पे परफॉर्मेंस दी है। यहाँ पे देख सकते हैं क्विंटन डिकॉक इस मैच में खेलेंगे, 26 का इनका एवरेज है यहाँ पे। तो इस टाइप से आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, आपको ज़्यादा प्लेयर्स तो नहीं मिलेंगे बट इससे आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा। बॉलर्स भी देख सकते हैं, बहुत सारे बॉलर्स इसमें नहीं खेलने वाले, जैसे रबाडा है वो खेलेंगे जिन्होंने दो मैच में यहाँ पे 3 विकेटें निकाली हैं, और फिलिक बायो जिन्होंने 3 मैच में यहाँ पे 7 विकेटें निकाली हैं। तो इनके थोड़े से स्टैट आप देख लीजिएगा। प्रोटोरियस भी खेलेंगे, एक मैच में यहाँ पे इन्होंने 2 विकेटें निकाली, यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद हम बात करें एवरेज स्कोरिंग की, तो यहाँ पे एवरेज स्कोरिंग 250 से 300 के बीच की होती है। आखिरी कुछ मैचेस देखेंगे तो एवरेज जो निकल के आएगा यहाँ पे ओडीआईज में वो 261 के आसपास का फर्स्ट इनिंग का निकल के आएगा। साउथ अफ्रीका का यहाँ पे हाईएस्ट टोटल पहले बन चुका है 353 का, और श्रीलंका का लोएस्ट टोटल यहाँ पे दर्ज है। अगर हम बात करें पिच रिपोर्ट की, तो आपको बता चुका हूँ 250 से 300 के बीच की एक्सपेक्टेशन कीजिएगा और नियर बाय 300 जाएगा स्कोर, ठीक है। यानी कम से कम आप मान के चलिए 280 की मैं एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ, 275 280 के आसपास की। अगर हम बात करें स्कोरिंग पैटर्न की, तो मैक्सिमम टाइम यहाँ पे स्कोरिंग 200 और 250 के बीच में हुई, 7 बार स्कोरिंग हुई है, 3 ही बार यहाँ पे 300 के ऊपर बना है। आखिरी कुछ मैचेस की अगर हम बात करें तो मैं भी आपको दिखा चुका हूँ जो इस वेन्यू पे खेले गए हैं विथ डेट टाइम, यहाँ पे आप देख लीजिएगा ये वो मैचेस हैं और कब खेले गए ये सब यहाँ पे मेंशन है। नीचे चलते हैं, आईसीसी ओडीआई रैंकिंग की बात करते हैं तो टीम इंडिया ने 32 मैच खेले हैं, फोर्थ रैंक पे है ओडीआई में, और साउथ अफ्रीका 25 मैच खेले और फिफ्थ पोजीशन पे है। तो यहाँ पे दोनों ही थोड़ी टक्कर की टीम रहेंगी। साउथ अफ्रीका अपने होम ग्राउंड में भी खेल रही है तो मैच थोड़ा सा आपको टक्कर का देखने को मिलेगा। हेड टू हेड में साउथ अफ्रीका काफ़ी आगे है, 84 मैचेस में 46 मैचेस साउथ अफ्रीका ने जीते हैं और 35 मैचेस इंडिया ने जीते हैं। आखिरी 5 हेड टू हेड मुकाबलों में इंडिया ने 4 मैचेस को जीता है और साउथ अफ्रीका ने मात्र एक मैच को जीता है। ये आखिरी 5 हेड टू हेड मुकाबले हैं जो इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए हैं, तो इनको थोड़ा सा आप ध्यान से देख लीजिएगा।
इसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे नीचे और बात कर लेते हैं रीसेंट परफॉर्मेंस की, रीसेंट फॉर्म क्या चल रहा है दोनों टीमों का। तो इंडियन टीम ने आखिरी पाँच ओडीआई मैचेस में से तीन जीते हैं और वहीं साउथ अफ्रीका ने आखिरी पाँच में से दो ओडीआई मैचेस को जीता है। सो गाइस रीसेंट परफॉर्मेंस अगर हम टीमों के भी देखें आखिरी पाँच पाँच मुकाबले, तो उसमें आपको देखने को मिलेगा कि इंडिया ने आखिरी पाँच मैचेस में हर बार तीन सौ से ऊपर की स्कोरिंग करी है, ये आप चीज़ यहाँ से नोटिस कर सकते हैं। और वहीं साउथ अफ्रीका जो है ये सिर्फ एक बार थर्टी थ्री हंड्रेड प्लस स्कोर कर पाई है, बाकी टाइम इनका स्कोर जो है वो दो सौ ढाई ढाई सौ के आसपास रहा है और एक सौ पच्चीस भी एक बार ऑल आउट हुए हैं। तो इंडिया के साथ ये चीज़ अच्छी है कि यहाँ पे आप पिछले पाँच मैच में देख सकते हैं कंसिस्ट का कंसिस्टेंसी काफ़ी बढ़िया है। वहीं साउथ अफ्रीका के अगर आप देखें पाँच में से चार मैच में तो अच्छी कंसिस्टेंसी है, एक मैच बहुत ख़राब गया है और बाकी के जो तीन मुकाबले हैं वो भी इंडिया के कंपैरिजन में थोड़े से वीक रहे। प्लेयर बैटल देखते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है किसी भी वीडियो का। यहाँ पे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का प्लेयर बैटल देख लेते हैं। तो सारे ही बॉलर्स जो इस मैच में खेल सकते हैं उनके मैंने प्लेयर बैटल लिख दिए top three top three player जो दोनों टीमों के उनके खिलाफ। सबसे पहले लोकेश राहुल का देखते हैं, शमसी से आठ बॉलें फेस करी, सात रन बनाए, जीरो आउट है। रबाडा का देखिए नौ बैल नौ नौ बॉलें फेस करी राहुल ने, दो दो रन बनाए और एक बार अपना विकेट दिया है। फिलिप बायो की आठ बॉलों पे छः रन, शून्य विकेटें हैं और महाराज और जेनसन को कभी फेस नहीं करा। तो लोकेश राहुल का प्लेयर बैटल ज़्यादा नहीं है। धवन का अच्छा खासा है। शमशी की बारह गेंदों पे तेरह रन है और कोई विकेट नहीं है। रबाडा की एक सौ तैंतीस बॉलों पे एक सौ सत्ताईस रन है और तीन विकेटें हैं। फिलिप बायो की तैंतीस बॉलों पे पैंतालीस रन है और कोई विकेट नहीं है। महाराज जेनसन को फेस नहीं करा। फिर विराट कोहली आते हैं, शमशी के खिलाफ चौदह गेंदों में ग्यारह रन है, कोई विकेट नहीं है। रबाडा के खिलाफ एक सौ चौंसठ बॉलों में एक सौ नौ रन है, दो विकेट हैं। फिलिप बायो एक सौ ग्यारह बॉलों में एक सौ चौदह रन और दो विकेटें हैं। महाराज जेनसन को फेस नहीं करा। तो यह है इंडिया के तीन बड़े प्लेयर जिनके मैंने आपको प्लेयर स्टेट बताए। साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स को देख लेते हैं। काफ़ी प्लेयर्स तो इंडिया के को फेस नहीं करें पहले कभी, तो उनके मैंने स्टेट यहाँ पे मेंशन नहीं करे, प्लेयर बैटल आएगा ही नहीं उनका। मरक्रम का है थोड़ा प्लेयर बैटल, दसिन का है और डिकॉक का है, जिसमें मरक्रम वर्सेस बुमराह देखें तो चवालीस गेंदों पे उन्नीस रन बनाए हैं मरक्रम ने बुमराह की और दो बार अपना विकेट दिया है। भुवी की काफ़ी पिटाई करी है, अड़तालीस गेंदों पे पचपन रन, कोई विकेट नहीं। अश्विन को फेस नहीं करा। चहल की बाईस गेंदों पे बारह रन है और एक विकेट है। दसिन की बात करें तो बुमराह आठ गेंद पाँच रन शून्य विकेट, भुवी के खिलाफ एक बॉल एक रन शून्य विकेट, अश्विन को कभी फेस नहीं करा। चहल छः गेंदे एक रन और एक विकेट है। चहल ने देखिए मरक्रम की भी विकेट निकाली और दसिन की भी विकेट निकाली है और चहल ने डिकॉक की भी दो बार विकेट निकाली है। चहल बहुत इंपॉर्टेंट इस मैच में रहेगा। डिकॉक वर्सेस बुमराह देखें तो साठ गेंदों में पच्चीस रन एक विकेट है। भुवी वर्सेस डिकॉक देखें तो डिकॉक ने तो भुवी की बहुत ही पिटाई करी, एक सौ छियालीस गेंदों में एक सौ इक्यावन रन है और अभी तक कोई विकेट नहीं ले पाए भुवी डिकॉक की। अश्विन की बात करें तो एक सौ चार गेंदों में पिचासी रन है और दो विकेटें लिए हैं डिकॉक की। चहल सत्रह गेंदों में दस रन देकर दो विकेट ले चुके हैं। तो यहाँ पे आपको एक कॉमन प्लेयर बैटल दिखेगा जो कि आपको चहल का दिखेगा। ये हर जगह परफॉर्मेंस दे रहा है, थोड़ी बहुत बॉलिंग करता है बट विकेट लेके जाता है, इंपॉर्टेंट रहेगा इस मैच में। प्लेयर परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। सो गाइस इंडिया की तरफ से केएल राहुल ओपन करेंगे शिखर धवन के साथ। आखिरी पाँच मैचेस में के एल राहुल ने तीन मैचेस में फिफ्टी प्लस की स्कोरिंग करी है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लास्ट टाइम भी छब्बीस लगाया था अपोजिशन टीम के खिलाफ। शिखर धवन ने आखिरी पाँच मैचेस में दो बार फिफ्टी प्लस स्कोर करा है और आखिरी दो मैचेस तीन मैचेस में अपोजिशन टीम के खिलाफ बढ़िया स्कोरिंग नहीं है, यानी एवरेज बिलो एवरेज स्कोरिंग आपको दिखेगी। विराट कोहली की बात करें तो आखिरी पाँच मुकाबलों में इनके चार बार अर्धशतक हैं, सबसे ज़्यादा बार, और अपोजिशन टीम के खिलाफ भी रिकॉर्ड बहुत शानदार है। देख सकते हैं आखिरी तीन मुकाबलों में एक शतक है, एक अर्धशतक है, एक छत्तीस रन का स्कोर है। तो टॉप थ्री अगर आप इंडिया का देखें तो विराट कोहली सबसे मजबूत प्लेयर नजर आ रहे हैं, फिर लोकेश राहुल हैं, फिर शिखर धवन है। इस ऑर्डर में प्लेयर को पिक करिए। फिर श्रेयस अय्यर आते हैं, पिछले पाँच मुकाबलों में सिर्फ एक फिफ्टी प्लस स्कोरिंग करिए और हेड टू हेड रिकॉर्ड इतना खास नहीं है। ऋषभ पंत काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, आखिरी दो ओडीआई मैचेस से 70 प्लस की स्कोरिंग कर रहे हैं। साउथ अफ्रीका को कभी फेस नहीं करा, बट देखना होगा क्योंकि अभी टेस्ट क्रिकेट में भी काफ़ी बढ़िया फॉर्म में थे और ओडीआई में भी आखिरी दो मुकाबलों में 70 प्लस लगा, ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर वेंकटेश अय्यर आते हैं, इन्होंने लिस्ट क्रिकेट में काफ़ी क्रिकेट खेली है, पहली बार ओडीआई खेलेंगे, इक्यावन का बैटिंग एवरेज है और तीस इनिंग में उन्नीस विकेट इनके नाम पर, देखना वो कैसा खेलेंगे। अश्विन की बात करें, right arm off break bowler हैं, आखिरी ओडीआई में तीन विकेट है, उसके पहले एक विकेट है। इसके अलावा अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मुकाबलों में हर बार विकेट इनको मिली है, लास्ट दो मैचेस से विकेट लेके जा रहे हैं। चहल के काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है, खास करके हेड टू हेड अगर आप देखें तो आखिरी तीन मैचेस में हर बार विकेट मिली है और कम से कम दो विकेट और मैक्सिमम टू मैक्सिमम चार विकेट इन्होंने निकाली हैं साउथ अफ्रीका की। और साउथ अफ्रीका के खिलाफ आपको सबसे ज़्यादा प्लेयर बैटल भी चहल का दिखेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खास करके सेकंड इनिंग के केस में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। फिर आते हैं भुवनेश्वर, इनकी काफ़ी पिटाई करते हैं South African players, recent time में परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, चाहे तो टीम में ले सकते हैं, अपोजिशन टीम के खिलाफ उतना अच्छा रिकॉर्ड होल्ड नहीं करते हैं। जसप्रीत बुमराह का भी रिसेंट परफॉर्मेंस ठीक है, अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मैचेस में हर बार विकेट मिली है, इनको आपको टीम में लेना चाहिए। यहाँ पे अगर हम बात करें डेथ ओवर्स की तो आपको जसप्रीत बुमराह प्रॉपर डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे ओडीआई फॉर्मेट में, और भुवनेश्वर और सिराज उनको असिस्ट करने चाहिए। सिराज अपना दूसरा मुकाबला खेलेंगे ओडीआई का, पहले एक ओडीआई मुकाबलों में इनको विकेट नहीं मिली थी, साउथ अफ्रीका को पहली बार फेस करेंगे। बेंच में इनके पास काफ़ी प्लेयर हैं, ऋतुराज गायकवाड़ हैं, सूर्य कुमार यादव हैं, ईशान किशन हैं, दीपक चहर हैं, प्रसिद्ध कृष्णा और शार्दुल ठाकुर और जयंत यादव हैं। इसके अलावा नवदीप सैनी भी हैं। तो काफ़ी बड़ा स्क्वाड है इनका, जिनमें से अगर कोई प्लेयर खेलता है तो सबके स्टेट मैंने यहाँ पे लिख दिया, आप उसको एक बार देख लीजिएगा और अपनी टीम में अगर आपको सही लगे तो उसको पिक कर सकते हैं। नीचे चलते हैं और बात करते हैं साउथ अफ्रीकन टीम की। सो गाइस, साउथ अफ्रीका की तरफ से जानेमन मलान ओपन करेंगे एडन मरकम के साथ, जिसमें जानेमन मलान का फॉर्म ओडीआईज में काफ़ी बढ़िया रहता है। आखिरी पाँच मैचेस में दो बार इनके शतक आपको देखने को मिलेंगे, एक बार आपको डेढ़ शतक देखने को मिलेगा। एडन मरकम की वही हम बात करें तो आखिरी पाँच मैच में एक नाइन्टी सिक्स लगाया, बाकी मैच उतने अच्छे नहीं रहे। हेड टू हेड में इंडिया को कभी फेस नहीं करा जानेमन मलान ने, वहीं मरकम तीन बार फेस कर चुके हैं, स्कोरिंग ठीक ठाक रही है। प्लस ये आपको थोड़ा बहुत बॉलिंग बैकअप भी देते हैं, ये बॉलिंग कर सकते हैं सामने वाले टीम के लेफ्ट हैंडर्स, यानी कि आपको पता है सामने वाले टीम में अगर आप लेफ्ट हैंडर्स देखें तो एक ऋषभ पंत यहाँ पे आपको देखेंगे मिड ऑर्डर में, इसके अलावा टॉप ऑर्डर में आपको शिखर धवन दिखेंगे, तो इनके सामने थोड़ी बहुत बॉलिंग जो है एडन मरकम करा सकते हैं, तो थोड़ा सा बॉलिंग बैकअप आपको मरकम दे पाएंगे और मरकम के पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी ज़्यादा है मलान के मुकाबले। देखिए ओडीआई में भी एक्सपीरियंस ज़्यादा है, प्लस अपोजिशन टीम के आप पहले ही खेल भी चुके हैं। नंबर तीन पे तेम्बा बवूमा आएंगे। रिसेंट फॉर्म ओडीआई में कोई खास नहीं है, इंडिया को पहली बार ओडीआई में फेस करेंगे। दसिन की बात करें तो ये थोड़े से बढ़िया प्लेयर हैं, आखिरी पाँच मैचेस में तीन बार स्कोरिंग ठीक ठाक रही है, एवरेज भी बहुत अच्छा है। लास्ट अपोजिशन टीम के खिलाफ जब मैच खेला तो बाईस भी लगाए थे। क्विंटन डिकॉक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर है। आखिरी पाँच मुकाबलों में एक बार हंड्रेड प्लस और एक बार फिफ्टी प्लस लगाया है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा सा एवरेज है, विकेट कीपिंग से आपको एक्स्ट्रा पॉइंट दे पाएंगे। फिर ड्वेन प्रिटोरियस आते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे आपको बैटिंग बैकअप देंगे, प्लस बॉलिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। आप इनको भी टीम में ट्राई कर सकते हैं, टीम इनको डेथ में यूज़ कर सकती है। वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी फॉर्मेट में तो कर रही थी, अब ओडीआई में देखना होगा कर रही है कि नहीं कर रही है। इसके बाद हम बात करते हैं अंडल फ्लेकवायो की। थोड़ा सा फॉर्म इनका ओडीआई में अभी रिसेंट टाइम में ख़राब चल रहा है, थोड़ा सा आपको बैटिंग बैकअप दे सकते हैं। आखिरी तीन हेड टू हेड मुकाबलों में आप देख सकते हैं इंडिया के खिलाफ हमेशा विकेटलेस गए। मार्को जेंसन अभी रिसेंट टाइम में टेस्ट क्रिकेट में काफ़ी अच्छा करके आए हैं, एक्सपेक्ट करते हैं इस फॉर्मेट में भी अच्छा करेंगे। लिस्ट क्रिकेट में तेरह मैच तेरह इनिंग सोलह विकेट इनकी, और ये आपको बैटिंग बैकअप भी अच्छा दे सकते हैं। फिर केशव महाराज आते हैं, इंडिया को कभी फेस नहीं करा, बट आखिरी पाँच छः इनके ओडीआई मुकाबले काफ़ी बढ़िया रहे, तो इनको ग्रैंडली वगैरह में ट्राई कर सकते हैं। सेकंड बॉलिंग केस में थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। कगिसो रबाडा के पास काफ़ी एक्सपीरियंस है इंडिया के खिलाफ और बहुत सक्सेस भी है, देख सकते हैं आखिरी तीन मैच में हर बार विकेट मिली है। वहीं शमशी को आखिरी तीन मुकाबलों में इंडिया के खिलाफ कोई भी विकेट नहीं मिली है। शमशी भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ट्रेन को आप ले सकते हैं, बट रबाडा थोड़ा सा आप प्रेफर करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसके बाद बेंच में इनके पास जुबैर हमजा है, डेविड मिलर है, मार्को जेंसन तो खेलेंगे तो इनको बेंच में हटा दीजिए, ये मैंने डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में लिखे हैं। Zubair Hamza, Miller, Wayne Parnell, Kyle Verreynne, Lungisi Ngidi, सबके स्टैट लिख दिए। देख सकते हैं यहाँ पे मिलर की काफ़ी बढ़िया हेड टू हेड स्टैट है। लास्ट टाइम हमजा ने भी 56 लगाया था अपने ओडीआई के जब डेब्यू किया था, तो इनको भी थोड़ा सा आप देख के चलिएगा, अगर इनमें से कोई प्लेयर खेलता है तो किसको लेना किसको नहीं लेना उसका थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाएगा। देख सकते हैं एनगिडी का भी काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है, अगर इनको खेलने को मिला तो ये भी आपकी टीम में मस्ट है हो जाएंगे। से ज़्यादा मगाला के पास ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। डेथ ओवर्स की बात करें तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, इंडिया की तरफ से Jasprit Bumrah main death bowler रहेंगे, भुवी और मोहम्मद सिराज उनको असिस्ट करेंगे। वहीं हम साउथ अफ्रीका की बात करें तो कगिसो रबाडा इनके मेन डेथ बॉलर रहेंगे। अब उनको असिस्ट कौन कर सकता है? ड्वेन प्रिटोरियस भी कर सकते हैं, मार्को जेंसन भी कर सकते हैं। एंडल फ्लगबाय का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है तो मैं उनसे डेथ में बॉलिंग में एक्सपेक्टेशन नहीं रख रहा हूँ, और अगर एनगिडी खेले तो फिर ज़्यादा चांस रहेगा रबाडा के साथ एनगिडी का डेथ ओवर्स में बॉलिंग करने का। टॉप पिक्स की बात करें तो विराट कोहली अपनी टीम के सबसे बढ़िया बेहतरीन प्लेयर है, इस टाइम पे सबसे बढ़िया ओडीआई रिकॉर्ड होल्ड कर रहे हैं। के राहुल भी काफ़ी बढ़िया करते हैं। मलान का भले हेड टू हेड रिकॉर्ड कुछ नहीं इंडिया के खिलाफ, बट मलान भी काफ़ी बड़े स्कोर लगाने के लिए जाने जाते हैं। एनगिडी का भी मैंने आपको स्टैट दिखाया, बहुत अच्छा है। चहल का भी बॉलिंग स्टैट साउथ अफ्रीका के खिलाफ बहुत अच्छा है, और प्रिटोरियस अगर डेथ ओवर में यूज़ हुए तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे।
कप्तानी वाइस कप्तानी की बात करें तो देखिए मेरे पर्सनल कप्तान वाइस कप्तान जो रहेंगे वो विराट कोहली और क्विंटन डिकॉक रहने वाले हैं। इसके अलावा चहल एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है, के एल राहुल एक बहुत अच्छे ऑप्शन है और मलान को अगर आप बहुत रिस्क लेना चाहते हैं तब जाके कप्तान वाइस कप्तान बनाइएगा, वरना मेरे हिसाब से जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो विराट कोहली, क्विंटन डिकॉक, लोकेश राहुल और यूजी चहल, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट बॉलिंग केस में इवन कगिसो रबाडा के भी बहुत अच्छे स्टैट है इंडिया के खिलाफ, यहाँ पे स्क्वाड भी लिख रखा है। अब बात करते हैं दोनों ही प्लेटफॉर्म्स की टीम की, यानी कि Vision11 और Dream11 पे हमारी क्या टीम रहने वाली है उसको देख लेते हैं। सो गाइस सबसे पहले आपको बोल दूं, अगर आप कॉपी करने के चक्कर में तो बिल्कुल टीम्स को कॉपी करना छोड़ दीजिए। अगर आप स्टैट्स फॉलो करेंगे तो आप ज़्यादा बेटर टीम बना पाएंगे। मेरी टीम आप देख लीजिए, मैं आपको अपनी टीम दिखा दे रहा हूँ, उसमें मैं माइनर चेंजेस कर सकता हूँ टॉस के टाइम पे, जो कि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बताऊंगा। इसलिए टेलीग्राम चैनल से आप ज़रूर हमारे जुड़ जाएगा, क्योंकि फन अपडेट्स आपको वहीं पर मिलते हैं। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दिया हुआ है और कमेंट सेक्शन में भी अपने कमेंट को सबसे ऊपर पिन कर रखा है, उस कमेंट पर जाइए और लिंक पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। वही हमारा ऑथेंटिक चैनल है जो लिंक के थ्रू ओपन होगा। कप्तानी मैंने यहाँ पे विराट कोहली को दी है, वाइस कप्तानी क्विंटन डिकॉक को दी है। कप्तानी में तो मैं बहुत ज़्यादा श्योर हूँ, क्योंकि आखिरी पाँच छः मुकाबले अगर आप विराट कोहली के देखेंगे तो 90% मैचेस में इनको 50 प्लस की स्कोरिंग हुई है, तो इनसे एक्सपेक्टेशन आप अच्छा रख सकते हैं। वहीं वाइस कप्तानी जो है वो अपने हिसाब से दे सकते हैं, क्विंटन डिकॉक, लोकेश राहुल, शिखर धवन, ये कुछ अच्छे ऑप्शन आपके लिए वाइस कप्तानी के रहेंगे। ऋषभ पंत को मैंने टीम में जगह दी है, एडन मरकम को लिया है, मार्को जेंसन को लिया है, यूजी चहल, बुमराह जो लगातार टीम के लिए परफॉर्म कर रहे हैं इनको लिया है, कगिसो रबाडा और तबरेज़ शम्सी को लिया है। अभी मैं तबरेज़ शम्सी को भी लेकर थोड़ा सा डाउटफुल हूँ, क्योंकि इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड इंडिया के सामने उतना अच्छा नहीं है, तो हो सकता है मैं इनको ड्रॉप करके किसी और प्लेयर को भी ले सकता हूँ। वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग रहेगा। अगर मुझे लगेगा सेकंड बॉलिंग में तबरेज़ शम्सी यूज़ होंगे तो फिर मैं इनको ही लूँगा, बट अगर फर्स्ट बॉलिंग रही तो मैं शम्सी को ड्रॉप करके किसी और प्लेयर को ले सकता हूँ। वो लाइनअप के हिसाब से भी थोड़ा चेंज होगा, इसलिए ये टीम जो है ये फिक्स नहीं है, इसमें चेंजेस होंगे लाइनअप और टॉस के हिसाब से। साथ ही साथ पिच कंडीशन उस टाइम पे जो हमें समझ में आएगी उसके हिसाब से कुछ ना कुछ बदलाव ज़रूर करेंगे, इसलिए टेलीग्राम से ज़रूर जुड़िए, ये टीम फाइनल नहीं है, ठीक है। तो ये मेरी Dream11 की टीम है, यही सेम टीम आप Vision11 पे भी लगा सकते हो, क्योंकि Vision11 पे अभी मैच ये लगा नहीं है, जल्दी ही लग जाएगा। बट अगर आप वहाँ पर खेलेंगे तो वहाँ पर क्रेडिट का कोई इशू नहीं आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जीरो क्रेडिट हो गए, वहाँ पर क्रेडिट का कोई इशू नहीं है। Refer Code FX लगा के ज्वाइन करेंगे तो तीन सौ रुपये का आपको इवन बोनस भी मिलेगा Vision11 पे। तो Vision11 पे जाइए, साइनअप कर लीजिए और फर्स्ट डिपॉजिट थोड़ा सा बड़ा कीजिएगा, क्योंकि फर्स्ट डिपॉजिट पे Vision11 पे आपको सौ परसेंट का कैश बोनस भी दिया जा रहा है। तो जैसे ही आपको Vision11 की मेरी टीम वहाँ पे आएगी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अभी यहाँ पे मैच लगा नहीं है, जैसे ही लगेगा मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा और उसकी टीम में आपको Vision11 की जो टीम रहेगी वो आपको टेलीग्राम पे ही दे दूंगा। तो जल्दी से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। देखिए वीडियो पसंद आए तो यार इस पर एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए काफ़ी मेहनत करता हूँ। ये चीज़ आपको स्टेट्स में दिख गई होगी। और अभी मेरी आवाज़ भी सही नहीं है, थोड़ा सा मुझे फीवर भी है, तो इसलिए थोड़ा सा आपको डिस्कम्फर्ट हो रहा होगा, बट मेरे को ज़्यादा डिस्कम्फर्ट है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करिए। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है तभी करिए, क्योंकि कंटेंट में मैं कोई भी कमी नहीं छोड़ता हूँ, सिर्फ और सिर्फ आपका सपोर्ट चाहिए होता है जो लाइक्स और शेयर से मिलता है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं यहीं पर, तो तब तक के लिए बाय बाय।